नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से बड़ा झटका लगा है। देखिए, केजरीवाल जो है वो इन दिनों जेल में बंद है और अपनी जमानत याचिका को लेकर आज दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई होनी थी, जो कि हाई कोर्ट ने टाल दी है। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal लंबे समय से तिहाड़ जेल से बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें उन्हें एक बार फिर बड़ा झटका लगा है। आज दिल्ली हाई कोर्ट में उनकी जमानत याचिका पर होने वाली सुनवाई टल गई है। अब इस मामले में अगली सुनवाई 7 अगस्त को होगी। तब तक केजरीवाल तिहाड़ जेल में ही बंद रहेंगे। बता दें कि आज सुनवाई के दौरान केजरीवाल के वकील ने हाई कोर्ट को बताया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के तहत उन्हें अंतरिम जमानत दी गई है। आगे उन्होंने कोर्ट से कहा कि उन्हें और अधिक समय चाहिए, क्योंकि ईडी ने कल रात 11 बजे याचिका पर नया जवाब दाखिल किया है। इसके बाद कोर्ट ने मामले को 6 अगस्त तक स्थगित कर दिया है। इससे पहले केजरीवाल ने ट्रायल कोर्ट के आदेश को चुनौती देने वाली ईडी की याचिका पर जवाब दाखिल किया, जिसमें उन्होंने कहा था कि वो ईडी की जासूसी का शिकार है। उन्होंने तर्क दिया कि उनकी जमानत रद्द करने की ईडी की याचिका विचार करने के लायक नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की ओर से पारित पिछले फैसले के बिल्कुल अलग है। दरअसल 20 जून को राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल को जमानत दे दी थी। 21 जून को ईडी ने हाई कोर्ट में फैसले को चुनौती दी थी। वहीं 25 जून को इस पर सुनवाई हुई। ईडी ने तब हाई कोर्ट से कहा था कि ट्रायल कोर्ट ने हमारा पक्ष ठीक से नहीं सुना। दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद हाई कोर्ट ने कहा कि सही ढंग से बहस नहीं हुई थी, इसीलिए राउज एवेन्यू कोर्ट के फैसले को रद्द करते हैं। कोर्ट ने कहा कि फैसले को देखकर ऐसा लगता है कि केजरीवाल को जमानत देते समय विवेक का इस्तेमाल नहीं किया गया। अदालत को ईडी को बहस करने के लिए पर्याप्त अवसर देना चाहिए था। तो देखिए, दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal लंबे समय से तिहाड़ जेल से बाहर आने की लगातार कोशिश कर रहे हैं, जिसमें उन्हें एक बार फिर से हाईकोर्ट ने बड़ा झटका दिया है। बता दें कि दिल्ली हाईकोर्ट में उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई आज टाल दी गई है और अब इस मामले पर जो सुनवाई होगी वो 7 अगस्त को ही है। तब तक केजरीवाल तिहाड़ जेल में ही बंद रहेंगे। बता दें कि सुनवाई के दौरान केजरीवाल के वकील ने हाईकोर्ट को बताया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के तहत उन्हें अंतरिम जमानत दी गई है। तो देखिए, लगातार केजरीवाल की जो जमानत याचिका है वो टाली जा रही है और एक बार फिर से दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से केजरीवाल को बड़ा झटका लगा है। तो देखिए, केजरीवाल की जमानत याचिका पर आज दिल्ली हाईकोर्ट को सुनवाई करनी थी, जो आज टल गई है और अब ये सुनवाई सीधे 7 अगस्त को होगी। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें news4nation।